हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू विनाय कुकिंग एंग्राफ तो फ्रेंट्स आज मैं आपको बताने वाली हूँ बिल्कुल हल्वायो श्टाइल आलू परवल की सब्जी जैसा कि आप कहीं साधी ब्या पार्टी में खाते हो बिल्कुल वैसा जैसा हल्वाय लोग बनाके देते है तो चलिए इसे बराने के लिए जो भी इंग्रेडियन चाहिए मैं आपको बता देती हूँ तो यहां पर मैंने एक डेड़ कप के आसपास हमारे यह परवल है और क्वांटिटी में यह एक पाव यानि की 250 ग्राम है इसके अलावा मैंने यहां पर तीन सो ग्राम आलू ले ल साला यूज करते हैं वह ले लीजे और अद्रक लैसुन का पेष्ट यह टू टेबल स्पून नमक स्वादा नुसार हल्दी पावडर हाफ टेबल स्पून दो तेजपत्ता एक इंच का दाल चीनी और एक बड़ी लाइची आधा छोटा चमच जीरा और पान से छे काली मिर् एक वक्ता प्रॉल गरम करना ने तुट आपको प्राइची आप देख रहा है कि तो दिख रहे हैं कि कड़ाई में मैंने आइल को गरम करेंगे तो जब तक हमारा ऑइल गरम हो रहा है तीन प्याज करेंगे यहाँ पर थोड़े बड़े बड़े साइस की और इनने बारी करे पर वलके अंदर जो कड़े कड़े बीज होते हैं उते मैंने निकाल लिया है जो नरम बीज है उन्हें आप शोर सकते हैं और जो ज्यादा कड़े हैं उन्हें आप निकाल लिए एक कोई भी फूढ पर गालर और कश्मीरी लाल मिर्च कोछ भी इस्तमाल नहीं पर दिया रएब और लें पर이면ए रहे हुआ सब्बसक्राइब मैं भोन गया है थो राम्हाइब को टियार तो पहुआ ओकेज़ सब्सप्राइब रहेरेखें हिगे सको herself याई लो फ्लेम पे भुनाया तो आलू लगबग पक चुके हैं तो अब देखें कडाई में जो बजा हुआ तेल है इसी को गरम होने गरम तो है ही अब इसके अंदर हम जीरा तेजपत्ता काली मिर्च लॉंग डालचीनी सब कुछ एड़ करेंगे और थोड़ा सा इने हम करार और तो आपको देखें खेंगे तो अब मैं इसमें कटे हुए प्याज डालूंगी अब आपने अपने साटे कर सकते हैं तो फ्लेम को आपको लो मेडियम ही रखना है हुआ हम वर देख सकते हैं कि एक चोथाई कप जो आइल है बच गया आधा उइल का ही इस्तमाल पिया है अपर अप देख सकते हैं कि प्याज का कलर चेंज हो गया तब आपको यहां पर आड कर देना है अपना यह जो पेष्ट है अधरक लासोन मिर्ची का और इसे थूड़ा सा फ्राई करेंगे तो अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर प्यूरी और अब हम डालेंगे यहां पर हल्दी पाउडर नमक आपको टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है मैं एक छोटे से चम्मच से तीन चम्मच डाल रही हूं चम्मच छ मीट मसाला इस्तमाल किया है आप गरम मसाला और धनिया पाउडर दोनों यूज कर सकते हैं मिक्स करके या फिर सबजी का जो मसाला बना के रखते हो जैसा कि मैं रखती हूं तो उसे भी आप यहां पर एड़ कर सकते हो तो इन्हें मसाले को हमें अच्छे तरीके से थोड़ी को दोट्र देह producing फ्रच तक के लिए पका लिए ताकि यह अच्छे तरीके से पक जाए तो चलिए आप उन्हें ढग भी सकते हैं और एगर आप इस में थोड़ी और हुआ से थोड़ा और गीला बनाना चाहते हैं अपनी सब्जी में रस्सा लगाना चाहते हैं तो थोड़ा पानी और डाल सकते हैं तो यह देखिए पांच मिनट मैंने बिलकुल तैयार है बिलकुल हलवाई स्टाइप चैल आज आलू परवल मैंने तैयार किया इसके पहले मैं बिलकुल हलवाई हो जैसी अलु को भी की सबजी आपके साथ शेयर की थी उसकी रासिपी का जो लिंक के न description box में आप देखिएगा और यह सब्जी बहुत ही बढ़िया टेस्टी तयार हो गई है इसे आप रोटी पराठा पूरी किसी के भी साथ खा सकते हैं आप देख सकते हैं बहुत अच्छी लग रही है सब्जी तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में बाइबा फ्रेंड्स और